Welcome दोस्तों। फ्रेंड्स mp patwari का एग्ज़ाम जो आज हुआ है 9 december को, उसकी मैथ्स के क्वेश्चन फ्रेंड्स मेरे पास आ चुके हैं। बट फ्रेंड्स आपके लिए थोड़ी निराशाजनक बात होगी क्योंकि सारे क्वेश्चन मेरे पास नहीं है, फाइव टू सिक्स क्वेश्चन मेरे पास है फ्रेंड। तो मैं सोच रहा था कि इसको सुबह अपलोड करूं क्योंकि और ज़्यादा क्वेश्चन मेरे पास आ जाते, बट आप लोगों की रिक्वेस्ट की वजह से और जिसका एग्ज़ाम कल है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने वही क्वेश्चन मैंने लिए हैं। तो फाइव से सिक्स क्वेश्चन मेरे पास फ्रेंड्स हैं, तो मैं उसको अपलोड करता हूँ। और फ्रेंड्स जैसे कि मैंने जीके का वीडियो डाल चुका हूं मैं, आप लोग उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप लोग उसको जाकर देख सकती हैं। इसके बाद फ्रेंड्स कंप्यूटर का, हिंदी का और पंचायती राज का वो भी वीडियो आपको मिलेंगे, बट थोड़ा समय लग रहा है क्योंकि एकदम से वीडियो बनाना जल्दी जल्दी से पॉसिबल नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि अभी जीके का, मैथ्स का अभी थोड़ी देर में ही या कह सकते हैं सुबह तक आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। फ्रेंड्स आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि सारे वीडियो आपको मिल सके, कोई भी क्वेश्चन आपसे ना छूटे। मैं कोशिश करूंगा कि एक एक क्वेश्चन आपके सामने लाऊंगा और आपको बताऊंगा किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब आइए बात करते हैं मैथ के क्वेश्चन की। देखिए कितने खूबसूरत क्वेश्चन है। ठीक है, आइए बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहला ये आपका क्वेश्चन है, ये फ्रेंड्स आपका था 125 है। ठीक है, देखिए ये आपका रूट लगाना, इसको मैंने हटाया, ये आपका 25 आ गया। इसको देखिए क्या है, इसका जब मैं रूट हटाऊंगा, ये 125 फ्रेंड्स, ठीक है ना, इसको जब मैं हटाऊंगा तो देखिए ये क्या बनेगा आपका 5 इंटू फाइव इंटू फाइव, यही इसके फैक्टर हुए ना। तो इसको हम क्या करेंगे, बाहर निकाल लेंगे 5, और जो आपका एक अकेला बचा उसको हम क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे। ये फ्रेंड्स देखिए मैंने कैसे किया कि जो भी आप पेयर बनाइए, अगर पेयर बनता है तो एक हम बाहर निकालते हैं और जो पेयर के अंदर में रह जाता है उसको हम यहाँ पर रखते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपका और एक फाइव होता तो क्या बनता आपका फाइव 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 यानी कि ट्वेंटी फाइव बन जाता। तो इस प्रकार से ये यहाँ, यहाँ पर आपका आएगा। इक्वल टू में क्या रहेगा friends, x equal to root five, ठीक है ना। अब देखिए ये इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, तो एक्स का वैल्यू फ्रेंड्स क्या है आपका फाइव, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइए बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन। देखिए देखिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, अगर आप करेंगे तो शायद आपका एक मिनट लग जाए या कह सकते हैं कि थर्टी सेकंड लग जाए, बट ये देखिए कितना शानदार क्वेश्चन है। एक संख्या four two one three five को तीन से भाग देने पर शेषफल क्या होगा? तो शेषफल क्या होगा ये तो आपसे पूछा है। क्या देख लें ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाए तो क्या शेषफल कुछ रहेगा? कुछ नहीं रहेगा। देखिए बात करते हैं, four two six six one seven seven three ten ten plus five fifteen. जब भी थ्री से डिवाइड करना हो हम डिजिट जो होती है उनका टोटल करते हैं, सम करते हैं। अगर वो थ्री से डिवाइड हो रहा है तो फुली डिवाइड होगा, उसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो डिवाइड करने का कोई भी यहाँ पर मतलब ही नहीं निकलता है। शेषफल क्या आएगा आपका, जीरो आएगा, क्योंकि ये फुली डिवाइड हो रहा है, उसका शेषफल क्या आएगा, जीरो। यही क्वेश्चन होते हैं, यही एग्जाम के क्वेश्चन होते हैं फ्रेंड, कि आपको सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट चेक करते हैं कि आपको ये आता है या नहीं आता है। ठीक है, आगे बात करते हैं।
शंकु तथा बेलन के आयतन का अनुपात क्या है यदि दोनों की आर तथा एच समान हो? ठीक है फ्रेंड्स, आइए बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो शंकु का आयतन क्या होता है friends, one by three pi R square H, और बेलन का क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। देखिए जब ये समान है ना तो ये आपका पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। और ये आपका, ये मान लीजिए आपका शंकु था और ये आपका क्या था, बेलन था, ठीक है ना। तो जब आप इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका फ्रेंड्स क्या आ जाएगा आंसर, वन रेशियो थ्री, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका है two comma x, three comma twelve, four comma sixteen. देखिए अगर हम इसको ज़रा एक नज़र देखें तो यहाँ पर आप देखिए क्या हो रहा है, इंटू फोर। यहाँ आप देखें तो क्या हो रहा है, इंटू फोर, तो यहाँ पर भी आपका क्या होगा, इंटू फोर, तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, एट। अगर आप ऐसे सॉल्व नहीं करना चाहते, आपको थोड़ा डाउट लग रहा है, तो आप एक काम और कीजिए, टू से थ्री हुआ प्लस वन हुआ, थ्री से फोर हुआ प्लस वन हुआ। अगर आप इसका उल्टा जाएंगे, ट्वेल्व से सिक्सटीन हुआ माइनस फोर हुआ, अब ट्वेल्व से ये क्या होगा, माइनस फोर होगा, तब भी आपका एट आ रहा है। जैसे भी आप चाहो वैसे कर लीजिए, आंसर आपका एट ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इतने क्वेश्चन मुझे को मिले हैं तो मैंने जिनका एग्जाम कर लिया उस वजह से मैंने ये जल्दी ही एपिसोड डाल दिया है। आइए बात करते हैं। एक ट्रेन 400 मीटर की दूरी पॉइंट फोर मिनट में तय करती है, तब 720 मीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी? देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं इजी सॉल्व करूंगा, इजीली सॉल्व करूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन नहीं है तो मुझे ये पता नहीं कि उन्होंने टाइम सेकंड में पूछा है या मिनट में पूछा है, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट मिनट में ही सॉल्व कर देता हूँ और सेकंड का भी मैं आपको ट्रिक बता दूंगा कि आपको कैसे सेकंड में जाना है। देखिए ये एक एक नियम का सवाल है, कैसे करेंगे कि देखिए 400 मीटर की दूरी तय करती है पॉइंट फोर मिनट में, तो 720 मीटर की दूरी कितने समय में तय करी। जिसने मेरे सारी वीडियोज देखे हैं उसको ये समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए इस पॉइंट से ये जीरो आपका हट जाएगा, चार एकम चार, और ये आपका कितना आएगा, हंड्रेड आएगा। आपको सॉल्व करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। बहत्तर बटे सौ आपका आएगा और ये टू जीरो जाएंगे आपका यहाँ लग जाएगा। तो ये देखिए आपका क्या हुआ, पॉइंट सेवन टू मिनट, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछता कि सेकंड कितने हैं तो आप इंटू थर्टी सिक्स कर दीजिए, तो आपका आंसर फ्रेंड्स आएगा कितना, forty three point two zero something friends यही आएगा, मुझे क्लियर पता नहीं है, तब भी आप चाहो तो मल्टीप्लाई इसका कर सकते हो। सॉरी फ्रेंड्स थर्टी सिक्स नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर आपका सिक्सटी होगा, सॉरी माफ़ कर दीजिएगा, ये सेकंड में चेंज कर रहे हैं ना तो इंटू सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सेकंड निकल के आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से हम इसको निकालें। और फ्रेंड्स अगर हावर की बात पूछता तो अपॉन में सिक्सटी कर देते, ठीक है ना फ्रेंड्स, अपॉन में सिक्सटी कर देते, तो ये आपका हावर निकला था। आपको मिनट का दिया है तो मैंने मिनट में ही आंसर निकाल दिया, ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपको देखिए ऑप्शन होता तो उस हिसाब से हम आंसर निकालते, ऑप्शन तो मेरे पास है नहीं, तो इस वजह से मैंने मिनट में ही निकाल दिया। तो ये फ्रेंड्स कुछ, कुछ क्वेश्चन थे मेरे पास। अब देखिए क्या है कि जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे मैं आप लोगों को देता जाऊंगा वीडियो अपलोड करके, तो आप लोग बस वेट कीजिए और आप पेशेंस रखिए, आप तैयारी अच्छे से करिए। जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं मैं आपको अपलोड करूंगा। फ्रेंड्स कंप्यूटर की बात है, मेरे पास कुछ क्वेश्चन आए हुए हैं, मैं सोच रहा हूँ कि ज़्यादा क्वेश्चन आने के बाद ही मैं कल वीडियो अपलोड करूँ। उससे क्या होगा कि आपको कंप्यूटर फ्रेंड्स बहुत ही बेसिक लेवल का आ रहा है, आप फुल फॉर्म याद कीजिए, आउटपुट इनपुट याद कीजिए और नेट के बारे में भी जानकारी रखिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑल the best.